वर्जबायट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं सोशल मीडिया ने लोगों को अभिवक्ति की आजादी दी तो कुछ परिवारों के लिए यह परिशानी का सबब भी बन गया है एक सोशल प्लेटफॉर्म पर पहले दोस्ती हुए फिर यह नवबत आगे कि नावालिक किशोरी अपने परिजनों को धोका देते हुए घर से भाग गई परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है पुलिस के चक्कर पर चक्कर लगा जा रहे हैं लेकिन पुलिस का कहना है कि किशोर अपार्टमेंट निवासी मीना कश्यप ने कहीं से कोई सुरागने लगने पर SSP कारेले पहुँचकर अपनी गुहार लगाई किशोरी के चिंतित मा का कहना है कि वह कैसी है किस हाल में बस यही पता चल जाए फर्स्ट पाइट को मीना कश्यप ने यह पताया सत्रा तारिकों सकी कंट्रेंट फिर दुबारा हमने एस भी आफिस से करवा कर यहां कंट्रेंट करा के फिर वहां पर कराई पलंपरूम थाने में लेकिन अभी तक कोई भी जवाब नहीं मिला कोई करवाई नहीं करी जारी लड़की के बारे में हम लोग दिन रात खोच कर वहां में शुरुचकुन पर भी दिखाई दी कुछ लोगों को पता चला बेगंपुल पर भी दिखी क्योंकि हमने फेस्बुक पे उसकी फोटो टाल के समय कह दिया था कि जिसको भी मिले करके हमें इस नंबर पर फोन करें तो हमें जगे-जगे से मैसीज आए फोन आए सब लड़की को यहां देखा इसके संग चार लड़की हैं लेकिन पुलिस कुछ हेल्प नहीं कर रही कि करना मिस्ती है वह बंदा तारिक को तीन वजे के आसपास घर से निकली है उसके बास तो कुछ पता नहीं है उसका फोन भी सोईचाफ आ रहा है और कोल डिटेल कुछ भी नहीं निकाली गई हां आज सुबह चार तीन नंबर से फोन आए उनमें से एक लड़का वीडियो बेस्ता फिर डिलीट कर देता है और कहता है मेरा तो यही काम है दूल चटाना इस तरह की वीडियो वह जंगल की वीडियो जंगल साइट की जहां यह मैटों का का काम चलना पिलर भी दिखाई दे रहा है उसका मेट्रों के जो लगे में टीन-चेट इस खबर में फिलाल इतना ही है आप देखते रहे हैं फस्सबाइट आटी नमस्कार